Hello everyone, welcome back to my channel. So आज मैं फिर से आप लोग के साथ एक बहुत ही प्यारा सा two tier cake decoration का वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो अगेन ये cake दो डिफरेंट flavours में था। बड़ा वाला cake था स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में और इसका छोटा वाला cake हम बनाएंगे चॉकलेट फ्लेवर में। तो मैंने जो फर्स्ट वाला हमारा फर्स्ट ईयर है उस cake स्पॉन्ज को मैंने बेक करके थ्री लेयर्स में कट कर लिया है और ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में है तो इसको सोक करने के लिए मैंने पानी में स्ट्रॉबेरी क्रश ऐड किया है। उससे हम cake की लेयर्स को सोक करेंगे जिससे cake का टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। तो मैंने फ़र्स्ट लेयर रख ली है cake बोर्ड पे, उसको मैंने सोक कर लिया है। हाँ, लेकिन सबसे पहले बेस पे मैंने थोड़ी सी क्रीम लगाई है जिससे कि हमारा cake जो है वो ट्रैवल के दौरान बिल्कुल सेफ़ रहे, अपनी प्लेस से वो हिले ना, ठीक है, वो एकदम स्टिक रहे अपनी प्लेस पे। इसलिए पहले मैंने cake बोर्ड पे क्रीम लगाई, cake की फ़र्स्ट लेयर को रखा, उसको मैंने स्ट्रॉबेरी वाले सिरप से सोक किया, क्रीम अप्लाई की एंड then strawberry का क्रश अप्लाई किया। एंड सेम प्रोसेस को ही हमें रिपीट करना है। और ये मैंने cake की फाइनल लेयर रखी है, इसको भी मैंने स्ट्रॉबेरी वाले सिरप से सोक किया है और थोड़ी सी क्रीम के साथ हम cake की अच्छे से क्रम कोटिंग कर लेंगे। और क्रम कोट करने के बाद इसके बेस को भी मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी और इसको मैं फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूँगी जब तक हम छोटे वाले cake का डेकोरेशन करेंगे। तो ये cake है चॉकलेट फ्लेवर में, तो इसको भी मैंने पहले थ्री लेयर्स में ही कट कर लिया है और अभी मैं इसको सोक करने के लिए नॉर्मल पानी का ही यूज़ करूँगी। और क्रीम में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चॉकलेट गनाश ऐड किया है जिससे चॉकलेट फ्लेवर में हमारी क्रीम बन के रेडी हो जाएगी। तो नॉर्मल पानी से मैंने cake की फ़र्स्ट लेयर को सोक किया है, थोड़ा सा उसमें मैंने गनाश ऐड किया है ताकि जब गनाश cake के स्पॉन्ज में जाएगा ना तो cake का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस होकर आता है। तो मैंने गनाश ऐड किया, उसके बाद मैंने चॉकलेट फ्लेवर वाली क्रीम ऐड की है। अगेन हम इसमें गनाश ऐड करेंगे और भर भर के खूब सारी हम इसमें ऐड करेंगे लेयर्स में चोको चिप्स। तो इसका फ्लेवर जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आने वाला है। और इसके लिए गनाश मैंने वन इस टू वन के रेशो में बनाया है, यानी कि मैंने जितना कंपाउंड लिया था उतना ही मैंने मिल्क लिया था। तो मैंने पहले मिल्क को अच्छे से गर्म कर लिया था और उसमें फिर मैंने डार्क कंपाउंड को ऐड करके अच्छे से मिक्स किया तो हमारा गनाश बन के रेडी हो गया। तो देखिए इसी तरीके से हमने cake की सारी ही लेयर्स को अरेंज कर लिया है। पहले अच्छे से हमने लेयर्स की सोकिंग की है, फिर हमने इसमें गनाश ऐड किया है, क्रीम ऐड की है चॉकलेट फ्लेवर वाली, और फिर हमने इस पर चोको चिप्स ऐड किए हैं। और इस cake पे मैंने फॉन्डेंट के कुछ टॉपर्स भी लगाए थे और उसको मैंने कैसे स्टोर किया, कैसे बनाया, वो भी मैं आप लोगों के साथ इसी वीडियो में शेयर करूंगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा और बहुत ही प्यारा cake का डेकोरेशन होने वाला है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा डेली इसी तरीके के cake decoration वीडियोस को देखने के लिए। तो अगेन देखिए मैंने भर भर के चोको चिप्स ऐड की है, cake पे फाइनल लेयर रख दी है। इसको भी हम अच्छे से सोक करेंगे, बहुत अच्छे से सोक करना cake को ज़रूरी है, तभी cake में बढ़िया फ्लेवर आएगा, वो ड्राई नहीं लगेगा खाने में, ठीक है। तो उसको सोक किया और उस पर भी मैंने चॉकलेट गनाश ऐड किया क्योंकि इस cake का डेकोरेशन ऊपर से चॉकलेट वाला नहीं है तो इसलिए अंदर ही हमने भर भर के इसमें चॉकलेट गनाश और चोको चिप्स वगैरह ऐड कर दी हैं ताकि बहुत ही बढ़िया सा एक रिच चॉकलेट वाला फ्लेवर आए। तो अभी मैंने यहाँ पे ब्लू कलर का फॉन्डेंट लिया है, उसको थोड़ा सा मैंने मोटा रोल किया है और उससे मैंने स्टार्स को कट कर लिया है। थोड़े से मोटे स्टार कट किए हैं क्योंकि इससे हमें थ्री टॉपर बनाना है, इसके अंदर टूथपिक इंसर्ट करनी है। और ये मैंने ना वाइट फॉन्डेंट में ब्लू कलर ऐड करके स्टार्स बनाए थे, इसलिए मेरे हाथों पे भी ना थोड़ा सा वो ब्लू कलर आ गया है। और यहाँ पे मेरे को फोर नंबर का एक टॉपर बनाना था क्योंकि ये फोर्थ बर्थडे सेलिब्रेशन का cake था। तो देखिए वीडियो में दिखाए गए तरीके से ब्लू कलर की फॉन्डेंट से ही मैंने फोर नंबर बना करके रेडी कर लिया है। आप हैंड से ही कोई भी नंबर आप इजीली बना सकते हैं, किसी मोल्ड की आपको इसके लिए रिक्वायरमेंट नहीं है। तो देखिए सिंपली मैंने इस तरीके से फोर नंबर बना लिया और अभी बारिश का टाइम है तो ये फॉन्डेंट जो है अगर हम इसको बाहर रखेंगे तो ये मॉइस्चर पकड़ लेंगे क्योंकि फॉन्डेंट शुगर से बना होता है। तो और ये फोर को आपस में स्टिक करने के लिए मैंने थोड़ा सा पानी का यूज़ किया था। और अभी इसको स्टोर करने के लिए मैंने एक टिफ़िन बॉक्स लिया है, उस पर पहले मैंने नीचे थोड़ा सा बटर पेपर लगा दिया है और अगेन हम उसको ऊपर से भी अच्छे से बटर पेपर से कवर कर देंगे ताकि इससे जो हमारा फॉन्डेंट है ये इसमें सेफली पड़ा रहेगा। मैंने उसका ढक्कन बंद करके उसको साइड पे रख दिया है। और अभी हम कर लेते हैं cake पे फाइनल आइसिंग। तो जो हमारा बड़ा वाला cake था उसको मैंने फ्रिज से निकाल लिया है और अच्छे से वाइट कलर की क्रीम से हम इसमें फाइनल आइसिंग कर लेंगे। और आप देखिए जब हम cake पे फाइनल आइसिंग कर रहे हैं तो उसमें बिल्कुल भी कोई ऐसे cake के क्रम्स वगैरह नहीं आ रहे हैं जिससे हमारी जो आइसिंग है ना वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने जो क्रीम थी उसको मैंने थोड़ी सी क्रीम को बाहर रखा था, बाकी क्रीम को मैंने फ्रिज पे रख दिया था, तो उसमें बिल्कुल भी cake के क्रम्स वगैरह नहीं गए हैं, एकदम वो फ्रेश क्रीम है। तो इसीलिए आपको हमेशा जब भी आप cake बनाएं तो क्रीम को आप हमेशा दो सेपरेट बाउल्स में लें, जो आप अंदर cake की फिलिंग में क्रीम यूज़ करेंगे उसको आप बाहर रखिए और बाकी क्रीम को आप किसी प्लेट से कवर करके आप फ्रिज पे ही उसको रख दीजिए। तो मैंने फाइनल आइसिंग के लिए यहाँ पे मैंने ब्लू कलर की क्रीम, मतलब क्रीम में थोड़ा सा ब्लू कलर ऐड करके ब्लू कलर की क्रीम रेडी कर ली है, उसको एक नॉर्मल से पाइपिंग बैग में फिल किया है और उससे मैं पहले स्केल से उसकी साइड वॉल को क्लीन कर लूँगी और यहाँ पे अब मैं स्क्रैपर का यूज़ कर रही हूँ ताकि फिनिशिंग और भी ज़्यादा बढ़िया आए। तो साइड वॉल को क्लीन कर लिया है और इसके बाद हम cake की टॉप को भी क्लीन कर लेंगे। तो इसके लिए भी देखिए स्केल को आपको बाहर से अंदर की तरफ ले जाते हुए cake की टॉप को आपको स्मूथ कर लेना है और जितनी भी एक्स्ट्रा क्रीम स्केल पे आएगी उसको आपको हर बारी स्क्रैपर से पहले क्लीन करते जाना है और अगेन आपको बाहर से अंदर स्केल को ले जाते हुए cake टॉप को स्मूथ कर लेना है। और जो cake बोर्ड है अगेन उसको मैंने एक साफ़ कपड़े से क्लीन कर लिया। और जो अब हमारा छोटा वाला चॉकलेट वाला cake था उसको भी मैंने फ्रिज से बाहर निकाल लिया है, वो भी अच्छे से सेट हो गया है। और अगेन मैं इसको वाइट वाली क्रीम से जो है इसकी फ़ाइनल आइसिंग कर रही हूँ। और सेम उसी तरीके से जैसे हमने बड़े वाले cake की आइसिंग की थी उसी तरीके से हमें इस वाले cake की भी आइसिंग करनी है। तो यहाँ पे वाइट कलर की क्रीम अप्लाई करने के बाद अगेन सेम वही ब्लू कलर की क्रीम को मैं cake की जो साइड वॉल है वहाँ पे लगाऊंगी, उसको स्मूथ करूँगी और सेम उसी तरीके से हम इस cake को भी डेकोरेट कर लेंगे।
और ये हमारा आज का cake अप्रॉक्स 1.5 केजी तक बन के रेडी होगा। तो आप इसको अपने एरिया के अकॉर्डिंग 900 टू 1000 रुपीज़ तक इसका चार्ज आप आराम से कर सकते हैं। तो अगेन मैंने cake की साइड वॉल को क्लीन किया है और उसके टॉप को भी हमें स्केल से ही क्लीन कर लेना है। तो देखिए हमारी cake की स्मूथनिंग अच्छे से हो गई है। और ये जो छोटा वाला cake है, इसको मैंने स्मॉल साइज़ वाले cake बेस पर रेडी किया था और उस पर मैंने नीचे क्रीम नहीं लगाई थी ताकि हमें cake को उठाते समय उसमें दिक्कत ना आए, ठीक है? तो cake बेस पे इसमें मैंने क्रीम नहीं लगाई थी। और एक स्ट्रॉ को मैंने cake पे, छोटे वाले cake पे इंसर्ट किया और उसको स्केल की हेल्प से उठा करके मैंने बड़े वाले cake के ऊपर उसको रख दिया। और अगर आपको यहाँ पे दिक्कत आती है तो आप किसी की हेल्प ले सकते हैं इस काम के लिए। और स्ट्रॉ को मैंने अंदर इंसर्ट कर दिया है, एक्स्ट्रा जितना भी था उसको कट कर लिया है, नॉर्मल प्लास्टिक के स्ट्रॉज हैं ये। और इसी तरीके से मैं एक स्ट्रॉ और इंसर्ट करूँगी क्योंकि two tier का cake है तो इसमें दो स्ट्रॉ होने चाहिए ताकि जो cake है वो बैलेंस हो सके ईजीली, जो बड़ा वाला cake है वो छोटे वाले cake का को होल्ड कर सके, ठीक है। तो इसलिए मैंने अच्छे से स्ट्रॉ डाल दिए हैं। अभी मैंने वाइट और ब्लू कलर की क्रीम को अलग अलग पाइपिंग बैग में ले लिया है, स्टार नोज़ल में मैंने फिल कर लिया है। और यहाँ पे मैं ब्लू और वाइट कलर के इस तरीके से फ्लावर्स बना लूँगी। जैसे हम रोजेट फ्लावर्स बनाते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसके ऊपर एक दो बार उसको और ट्विस्ट करना है। आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं बना रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको blue white blue white alternate बना करके फ्लावर्स रेडी कर लेने हैं। और यहाँ पे ना मेरा पाइपिंग बैग में थोड़ा सा होल था, इसलिए वो नीचे उस उससे क्रीम आ गई थी, तो उसको मैंने फ्लावर से कवर कर लिया। और अभी उसी वाइट कलर वाली क्रीम से मैंने नीचे स्टार स्टार नोज़ल ही था तो स्टार वाले उससे मैंने फ्लावर्स के जैसे बॉर्डर बना ली है। दोनों ही cake पे मैंने सेम बॉर्डर बना करके रेडी कर ली है। cake बर्थडे बॉय के लिए था और कस्टमर की डिमांड थी कि उन्हें ब्लू और वाइट कलर में ही cake का कॉम्बिनेशन चाहिए है, तो इस तरीके से मैंने इस cake को डेकोरेट किया। और अभी मैंने यहाँ पे जो छोटे वाले गोल्डन बॉल्स आते हैं उसको लिया है और cake की साइड वॉल पे मैंने उसको अच्छे से स्प्रिंकल कर दिया है। और जो हमने ऊपर फ्लावर्स बनाए हैं उस पर भी मैं थोड़े से गोल्डन बॉल्स को स्प्रिंकल कर दूँगी, तो इससे cake का लुक जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगा। और यहाँ पे मैंने ली है ये स्टार्स, ठीक है, ये स्टार्स का आपको पैकेट मिल जाएगा। ये इडेबल नहीं है, आर्टिफिशियल है, तो इसको मैंने cake के फ्रंट साइड पे लगाया है, ठीक है। तो दो बड़े स्टार एंड दो छोटे स्टार को इस तरीके से मैंने लगा लिया है। इसका पैकेट आपको फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ तक मिल जाएगा। और जब भी आप cake पर कोई आर्टिफिशियल चीज़ लगाते हैं तो आपको कस्टमर को इन्फॉर्म करना है कि ये एडिबल नहीं है, आर्टिफिशियल है। और जो हमने cake पे स्ट्रॉ डाले हैं उसके लिए भी आपको कस्टमर को इन्फॉर्म करना है कि अंदर इसमें स्ट्रॉज हैं। ओके, अभी यहाँ पे मैंने ये गोल्डन फ्लेक्स लिए हैं, ये एडिबल ही है और इसको मैं cake की साइड वॉल पे कहीं कहीं पे लगा दूंगी, तो इससे cake की लुक बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगेगी।
और अभी आप ये जो रेनबो का टॉपर देख रहे हैं, इसको मैंने गूगल से इसकी इमेजेस को डाउनलोड करके एक मैंने पेपर पे, यानी जो ग्लॉसी पेपर आता है, उस पर मैंने इसका प्रिंट निकलवा लिया था और उसकी मैंने कटिंग कर ली है। उसको मैंने cake के जो नीचे वाला cake है उस पर लगाया है और एक हैप्पी बर्थडे का रेनबो वाला टॉपर भी मैंने निकलवाया था उसी शीट पे, उसको भी मैंने एक, एक टूथपिक इंसर्ट करके उसको भी मैंने cake टॉप पे लगा दिया है। और जो हमने दो स्टार्स बनाए थे उसको भी लगा दिया है, जो फोर नंबर हमने फॉन्डेंट से रेडी किया उसको भी लगा दिया है। देखिए हमने इसको अच्छे से रखा था फॉन्डेंट को, तो ये बिल्कुल भी, भी सॉगी नहीं हुआ है। और फॉन्डेंट में मैंने कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा सीएमसी पाउडर भी ऐड किया था ताकि वो ज़्यादा देर तक स्टेबल रहे। तो ये देखिए हमारे cake का फाइनल लुक। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। Thanks for watching.